इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप अपने mobile phone में किसी भी app ko apne aap download hone se Kaise roke sakte hain। Friends अगर आपके phone में कोई app apne aap download हो जाता है और friends इस कारण जो है एमबी का खपत आपका ज़्यादा हो जाता है, लेकिन आपको ये पता नहीं चल पाता कि आखिर हमारा एमबी गया तो कहाँ गया, जबकि दोस्तों वो एमबी आपके उस app को download करने में खर्च हो जाता है। तो आप किसी भी app को download hone se Kaise roke सकते हैं अपने स्मार्टफोन में, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले friends अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिए आगे भी इस तरीके के वीडियोज को देखते रहने के लिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको चले जाना है अपने mobile phone के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाकर ऊपर आपको यहाँ ये थ्री लाइन का आइकन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद friends आपको यहाँ सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद friends आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा app download preference का, तो friends आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद friends आपको यहाँ तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, ओवर एनी नेटवर्क का और ओवर वाईफाई ओनली का और आस्क मी एवरी टाइम का। तो friends अगर आप इसको यहाँ ओवर एनी नेटवर्क पर सिलेक्ट करके रखते हैं तो friends आपके mobile phone का डाटा या फिर आपका mobile phone किसी भी वाईफाई से कनेक्ट होगा तो फिर तो फिर आपके phone में कोई ना कोई app download हो जाएगा। और friends जब आप यहाँ दूसरा ऑप्शन ओवर वाईफाई ओनली को सिलेक्ट करके रखेंगे तो friends इससे ये होगा कि आपके mobile phone में कोई app तभी apne aap download होगा जब friends आपका mobile phone किसी वाईफाई से कनेक्ट होगा। लेकिन friends अगर आप ये चाहते हैं कि हमारे phone में कोई भी app apne aap download नहीं हो पाए तो friends उसके लिए आपको नीचे यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा आस्क मी एवरी टाइम का। तो, तो friends आपको यहाँ से इसे सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट कर देने के बाद friends आपको यहाँ डन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद friends आपके phone में कोई भी app apne aap download नहीं होगा। जब आप उसे प्ले स्टोर में जाकर download करेंगे या फिर आप किसी भी वेबसाइट से download करेंगे तभी वो app आपके phone में download होगा। तो इस तरीके से आप अपने mobile phone में किसी भी app को apne aap download hone se roke सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब।